Welcome guys to Web3 Mantra तो यार आज हम Solidity का Part 1 देखने वाले हैं तो सबसे पहले क्या करते हैं Solidity की सुर्वात करते हैं सबसे पहले overview ले ले लेते हैं Solidity का ठीक है इस वीडियो में क्या बताऊंगा overview और prerequisite बताऊंगा Solidity के लिए ठीक है तो सबसे पहले जान लेते हैं solidity क्या है solidity हमारी यार एक object oriented कहलो या contract oriented कहलो programming language है statically typed statically typed मलता हमें यार इसमें जो type रहते हैं वो define करने पड़ते हैं खुद से statically ठीक है और क्या है syntax इसके है जो syntax python javascript और c++ के काफी सी में ले रहे हैं अगर आपने code किया है तो syntax काफी सीमें ले रहे हैं आपको आसानी होगी इससे ठीक है और यह बनी गई है ethereum virtual machine में चलने के लिए ethereum virtual machine में आपको बताता हूं भी ठीक है उससे पहले यह मैंने आपको point बता दिया है कि solidity हमारा क्या है statically typed programming language है तो यह solidity के होते हैं यार जो blockchain में run होते हैं programs ठीक है और उनके बीच में कोई intermediary नहीं होता है वो auto executing होते हैं ठीक है conditionally auto executing contract होते हैं तो क्योंकि हम code लिखेंगे तो सारा कुछ एक बार हम deploy करेंगे सारा कुछ जो outcomes हैंगे यह खुछ सहेंगे ठीक है जैसे मानलो यह ट्रेडिंग की बात है अभी के टाइम में क्या होता है अगर आप यह आप कोई stock trade करते हो तो बीच में intermediary कौन हो गया broker और आपके बीच में intermediary है सेवी ठीक है अगर आप trade करते हो तो बीच में सेवी का role रहता है NSC BSC ठीक है लेकिन जो smart contract की कहानी है यह इसलिए है क्योंकि इनके बीच में कोई intermediary नहीं है decentralized वैप ठीक है इसी के फायदे है यार इसलिए हम ethereum यूज कर रहे हैं तो smart contract इन्हें कहते हैं आप समझ करेंगा आई हो आप पढ़ दीजे जो मैंने यहां पर लिखाया उसको पढ़ दीजे ज हम smart contract लिखेंगे तो कहीं तो से जाना पड़ेगा और ethereum आपको पता है क्या है decentralized network है decentralized network मतलब कहीं एक जगा store है नहीं वह बहुत सारी node चल रही है ethereum में ठीक है तो उनमें क्या होता है virtual machine होती है हमारी उनमें clients रहते है virtual machine हम इसे कहते हैं जिसमें आप system के उपर basically system ही run करेंग जैसे कि आप अगर काली Linux या कोई भी दूसरा Linux अपने operating system में install करते हैं तो आप virtual box का use करते है by default ठीक है अगर आप windows में ही जैसे windows आपका operating system है पहले से ठीक है उसी में आप Linux भी चलाना चाहते हैं तो आपको virtual system virtual box download करना पड़ता है ठीक है basically virtual machine रहता है तो ऐसे ही इसमें होता course से हम तब interact कर पाते हैं तो यह यह आपको virtual machine है Ethereum virtual machine कुछ और जाने की जरूत है नहीं इसमें फिलाल ठीक है अब आजाते है solidity में वापस से लेकिन जो codes बना रहा हूँ वो solidity में है ठीक है और सबसे popular smart contract ले जो language है वो अभी solidity ही है ठीक है और काफी powerful language है तो हम लिखेंगे smart contract solidity compiler के दुरू हम इसे compile करेंगे ठीक है और यह code जो हम लिखेंगे यह compile होके दो चीज में divide हो जाएगा सबसे पहला हमारा ABI इसको कहते है application binary interface और जो दूसरा चीज बनेगा वो बनेगा bytecode ठीक है तो basically दोनों में पूरी information रहती है जितना हमने code लिखाया न वो दोनों में पूरी information रहती है लेकिन इनको हम machine executable बनाते हैं जो bytecode रहता है वो हमारा ethereum virtual machine में रहन होता है तो इसमें basically machine executable code यह हमारा bytecode generate होता है compiler के ठीक है और जो दूसरी चीज है हमारी ABI ABI क्या करते है ABI हम front end से access करते हैं basically front end बोलो या back end बोलो मतलब अपनी जो journal programming language है जैसे JavaScript के ठीक है using web3 API कोई सी भी ठीक है इनको हम access करते है ABI के ठीक है सारे functions वगएरा जितने भी हमने define कर रहे होता है अप access कर सकते हैं तो बस compilation process में आपको इतने जान लेना था ठीक है अब आते हैं यह आप पढ़ लेना यार ठीक है यह काफी लिखा है मैंने वही लिखा है जो आपको अभी बताया है जो हमारा ethereum virtual machine में solidly code deploy होता है तो वो ethereum virtual machine में हमारा byte code run होता है और ABI application binary interface हम यूज करते हैं interact क ठीक है बस यही है आप पढ़ लेना मैं दिखा रहा हूं आपको पढ़ लेना मैंने वही चीज आपको बताईया अभी ठीक है तो यह basically solidly के बारे में इतने आपको समझना था और last में आजाते है अपने prerequisite में तो prerequisite तो आपके लिए होगा यार कोई ज्यादा कुछ नहीं है अगर आपने पहले कोई भी programming language यूज किया है लाइक उसमें काम किया है अपने C, Python, JavaScript या कोई भी ठीक है तो आपको basic knowledge रहता है programming language का ठीक है तो बस यही prerequisite है अगर आपने नहीं किया है तो यार समझने में थोड़ी मुश्किल होगी क्योंकि यार जो solidity हमारा वो basically smart contract के लिए यही solidity develop की गई है क्योंकि वो smart contract language है और जो general use हमारे language होते है उनमें आपको fundamental concept सीखना बहुत चरूरी होता है ठीक है वैसे मैं course में ऐसा course समझाने की कोशिस करूँगा कि जो beginner होगा बिल्कुल इसने कोई भी language नहीं किया है उसको भी समझा जाए पूरी कोशिस करूँगा मै अपनी तरब से लेकिन फिर भी है beneficial यही रहता है अगर आप पहले कोई और language आपको आती है या आपने थोड़ा महुत भी काम किया है तो आपको basic idea लग चाएगा solidity ठीक है तो बागी तो मैं सिखाने वाला हूं ऐसे कोई दिक्कत की बात ही है अगर की हुए है पहले से तो का कोड लिखना स्टार्ट करेंगे वहां पर कोई नहीं चीज आती है या वहां पर मैं समझाता चला चलूंगा ठीक है समझाता चलूंगा मैं साथ-साथ में क्योंकि ऐसे में हो सकता है आपके दिमांग सब्सक्राइब लेकिन मैं खली बताने के लिए कर रहा था यह उसके बा कि एल रहा था छाइब लेकर अवकरा चलूंगा पर काुलूंगा मैं ।